तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल्स में जानने वाले हैं Invesco India Technologies Fund के बारे में, जैसे कि ये NFO कब ओपन होने वाला है, कब ये NFO क्लोज होगा, किन कंपनियों के अंदर फंड मैनेजर्स आपका पैसा इन्वेस्ट करने वाले, फंड मैनेजर्स के पास कितना एक्सपीरियंस है, अगर आप इस NFO के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो बेंचमार्क के हिसाब से आपको कितने रिटर्न मिल सकते हैं, इस फंड के अंदर आपको अलॉटमेंट कब मिलेगी, कितने पैसे से आप अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी इस फंड के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और Invesco India Technologies Fund के बारे में डिटेल्स में जान लेते हैं। किसी भी NFO का डिटेल एनालिसिस करने के लिए हम लोग एक वेबसाइट की मदद लेते हैं जिसका नाम है money mint idea dot com. तो आपको गूगल में आना है, then money mint idea dot com यहाँ पे सर्च कर देना है। जैसे आप मनी मिंट आइडिया यहाँ पे सर्च करेंगे ये वाली वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा NEW NFO फंड, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अगर आपको वो NFO यहाँ पे नहीं दिखता है तो आपको यहाँ पे सर्च करना है। Then जैसे ही आप सर्च करेंगे यहाँ पे आप इन्वेस्को लिखेंगे तो ये वाला NFO आपको शो कर दिया जाएगा। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस NFO से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पे आप स्कीम का टाइप देख सकते हैं, तो ये स्कीम एक ओपन एंडेड टाइप की इक्विटी टाइप की स्कीम रहने वाली है। ये यहाँ पे इन्वेस्ट करेगी टेक्नोलॉजी एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी सेक्टर रहेंगे उनके अंदर जो भी कंपनियां मौजूद रहेगी उनके अंदर फंड मैनेजर्स यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करने वाले हैं। जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको उन कंपनियों की डिटेल्स मिल जाएगी। तो जिन भी कंपनियों के अंदर यहाँ पे बेंचमार्क के हिसाब से फंड मैनेजर आपका पैसा इन्वेस्ट करने वाले हैं, टॉप फाइव कंपनी के बारे में आपको बता देता हूँ। अगर आप सभी के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो मनी मिंट आइडिया के ऊपर विजिट करके यहाँ पे आप सारी चीजें चेक कर सकते हैं। तो सबसे ज्यादा जो इन्वेस्टमेंट रहने वाली है वो इन्फोसिस लिमिटेड के अंदर रहने वाली है। यहाँ पे अट्ठाईस परसेंट से ज्यादा का स्टेक रहने वाला है। सेकंड लार्जेस्ट कंपनी की बात करें तो इसके अंदर टीसीएस रहने वाला है जिसका साढ़े चौबीस परसेंट से ज्यादा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे रहने वाला है। थर्ड कंपनी की बात करें तो एचसीएल टेक्नोलॉजी हमें देखने को मिल जाएगी। इसका मोटा माटी हिसाब देखेंगे तो दस परसेंट के समथिंग रहने वाला है। उसके बाद आपको यहाँ पे टेक महिंद्रा देखने को मिल जाएगा जिसका नौ परसेंट से ज्यादा इन्वेस्टमेंट रहने वाला है। उसके बाद आपको यहाँ पे विप्रो लिमिटेड मिल जाएगा जिसके अंदर आठ परसेंट के समथिंग का स्टेक रहने वाला है। उसके बाद अगर हम एक कंपनी देखें तो L T I Mindtree limited हमें देखने को मिल जाएगा, इसके अंदर छह परसेंट के समथिंग स्टेक देखने को मिल जाएगा। अगर आप पूरी कंपनियों के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो इस आर्टिकल को रीड कर लीजिएगा, आपको सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इजीली मिल जाएगी। यहाँ पे हमें इस NFO से रिलेटेड कुछ डेट के बारे में बताया जाता है। तो यहाँ पे देखिए इसका जो नेट एसेट वैल्यू रहने वाला है वो दस रुपए पर यूनिट के हिसाब से रहने वाला है। स्कीम टाइप की बात करें तो यहाँ पे देखिए ये स्कीम एक ओपन एंडेड टाइप की स्कीम रहने वाली है। ये NFO आपको तीन सितंबर से ओपन होते देखने को मिल जाएगा। क्लोजिंग डेट की बात करें तो सत्रह सितंबर को इसका क्लोजिंग रहने वाला है। अगर आप इस NFO के अंदर अप्लाई करेंगे तो आपकी जो अलॉटमेंट रहेगी वो तेईस सितंबर को आपको मिल जाएगी। Then यहाँ पे अगर हम लोग कैटेगरी की बात करें तो एक सेक्टर टाइप का फंड रहने वाला है, यानी ये टेक कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करेगा और उसी को यहाँ पे फॉलो करने वाला है। यहाँ पे अगर हम मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो हजार रुपए से आप अपना जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। इस फंड का कोई भी लॉकिंग पीरियड नहीं रहने वाला है। इसके अगर रिस्क टाइप की बात करें तो इसके अंदर रिस्क वेरी हाई रहेगा। यानी इस स्कीम के बेंचमार्क की बात करें तो ये फॉलो करेगा निफ्टी I T T R I को, तो इसी के हिसाब से आपको रिटर्न मिलेंगे। आगे हम लोग बात करेंगे अगर आप इस टाइप के NFO या फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं आपके कितने रिटर्न्स यहाँ पे बन सकते हैं। यहाँ पे इस NFO से रिलेटेड हमें कुछ और डिटेल्स बताई जाती है, जैसे कि यहाँ पे आप इसका एग्जिट लोड देखेंगे तो 0.50 यहाँ पे एग्जिट लोड रहने वाला है। अगर आप इस फंड से तीन महीने के पहले एग्जिट करेंगे तो आपको ये वाला चार्ज यहाँ पे पे करना होगा। यहाँ पे एंट्री लोड ऑलमोस्ट नील है, स्टाम्प ड्यूटी आप यहाँ पे देख सकते हैं। फर्स्ट टाइम जो आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा वो हजार रुपये रहेगा। उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पे अपना एसआईपी कर सकते हैं जो पाँच सौ रुपये यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे हमें एसेट एलोकेशंस के बारे में बताया जाता है, तो यहाँ पे देखिए इक्विटी से रिलेटेड जो भी चीजें रहेगी उसके अंदर ये फंड 80% तक इन्वेस्ट करेगा। अगर फंड मैनेजर्स को कहीं और ग्रोथ नजर नहीं आती तो 100% जो भी कैपिटल रहेगी वो इक्विटी के अंदर किया जाएगा। बट अगर फंड मैनेजर्स को लगता है इक्विटी से रिलेटेड कोई और चीजें उनको देखने को मिल रही है तो 20% तक पैसा वहां पे इन्वेस्ट किया जा सकता है। अगर फंड मैनेजर्स को लगता है डेबिट और मनी मार्केट के अंदर ग्रोथ उन्हें नजर आ रही है तो जीरो से लेके 20% तक पैसा इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। इसके साथ ही जो गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट रहते हैं R E I T and N V T I, तो उसके अंदर जीरो से लेके दस परसेंट तक फंड मैनेजर्स पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर उन्हें अच्छी ग्रोथ नजर आती है। तो जो भी एसेट एलोकेशन रहेगा उसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स में बताया गया है, तो आप यहाँ पे आके सारी चीजें यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे हमें फंड मैनेजर्स के बारे में बताया जाता है, तो यहाँ पे आप फंड मैनेजर्स का नाम देख सकते हैं, उनका क्या डिग्री है उनके पास, यहाँ पे आप उसके बारे में पढ़ सकते हैं। क्या उनके पास एक्सपीरियंस है उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे सेकंड फंड मैनेजर्स है उनके बारे में आप पढ़ सकते हैं, उनका क्या डिग्री रहा है उसके बारे में पढ़ सकते हैं, उसकी सभी डिटेल्स यहाँ पे दी गई है और उनका जो भी एक्सपीरियंस रहेगा उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे पॉइंट आ जाता है मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट कि अगर आप इस फंड के अंदर इन्वेस्ट करेंगे तो आपको कितने रिटर्न्स मिल सकते हैं, क्योंकि जब भी आप एक बिगनर्स रहेंगे जाहिर सी बात है कि किसी फंड में अच्छे रिटर्न्स कमाने के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो इस बात के ऊपर हमेशा आपको फोकस करना है कि सेक्टर कौन सा है और आपको रिटर्न्स कितने मिलेंगे। दो बातों पर ही यहाँ पे आपकी ग्रोथ डिपेंड करती है। तो अगर आपका एक गलत निर्णय होगा तो आपकी जो कैपिटल रहेगी उस पर उतना अच्छा रिटर्न नहीं बनेगा। जब भी आप किसी NFO या म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करने के बारे में सोचे तो उस सेक्टर को अच्छे से एनालिसिस कर ले, देन उसने अभी तक कितने रिटर्न्स बना के दे उसको भी यहाँ पे अच्छे से एनालिसिस कर ले। मान लीजिए अगर आप इस स्कीम के अंदर जाते हैं तो आपको कितने रिटर्न मिल सकते हैं, तो यहाँ पे देखिए जो तीन महीने के इसने रिटर्न बनाए इस बेंचमार्क के हिसाब से तो साढ़े अठारह परसेंट के रिटर्न मिले हैं। जिन लोगों ने छह महीने पहले यहाँ पे इन्वेस्ट किया तो उन्हें बाईस परसेंट के रिटर्न मिले। जिन लोगों ने एक साल पहले यहाँ पे इन्वेस्ट किया तो उन्हें चालीस परसेंट के रिटर्न मिले। जिन लोगों ने पांच साल पहले यहाँ पे इन्वेस्ट किया तो ऑलमोस्ट उन्हें यहाँ पे देखिए चौबीस परसेंट के रिटर्न मिले। तो आपको भी कुछ इसी तरह के रिटर्न मिलेंगे। अगर आप इन रिटर्न के साथ कंफर्टेबल है तो आप इस फंड के अंदर इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। बाकी जो भी डिटेल्स थी मैंने आपके साथ डिटेल्स में डिस्कस कर ली। फंड का जो फोकस है वो टेक कंपनियों को पिक करना है, फिर उनके अंदर इन्वेस्ट करना है। अगर आप इसके रिटर्न देखेंगे तो रिटर्न मेरे ख्याल से काफी अच्छे हैं। ज्यादा आपको लालच नहीं करना चाहिए क्योंकि ज्यादा रिटर्न भी अगर आप पकड़ने जाएंगे जो आपकी कैपिटल है वो काफी ज्यादा रिस्क पे आने वाली है। तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है इस NFO से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी होगी। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसके रजिस्ट्रार की, तो यहाँ पे केफिन टेक इसका रजिस्ट्रार रहने वाला है और इसी के अंदर जो भी आपकी एनएवी रहेगी वो यहाँ पे रखी जाएगी। तो दोस्तों मुझे लगता है इस NFO से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करके आप हमें मोटिवेट जरूर करें ताकि हम आपके लिए डिटेल्स में ऐसे वीडियो लाते रहे। और अगर आप आईपीओ में भी इंटरेस्टेड है तो आप मनी मिंट आइडिया को यहाँ पर फॉलो करिएगा, सबसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको इस वेबसाइट के ऊपर इजीली मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।